हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसी बात जिसके बारे में मास्टर जी भी नहीं जानते। प्रधानमंत्री लाल किले से 26 जनवरी को झंडा क्यों नहीं फहराते हैं, इसका क्या मतलब है? तो आपने बचपन से ही देखा है कि 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री लाल किले से ध्वजारोहण करते हैं, जबकि 26 जनवरी को झंडा नहीं फहराते हैं, क्योंकि इस दिन राष्ट्रपति राजपथ से झंडा फहराते हैं। इन दोनों में बहुत छोटा सा डिफरेंस होता है, लेकिन बहुत से लोगों को इस बारे में नहीं पता कि झंडा फहराना और ध्वजारोहण में क्या अंतर होता है। और 15 अगस्त को ध्वजारोहण होता है और 26 जनवरी को ध्वजारोहण नहीं होता। तो इसका क्या मतलब है? तो जब हमारा देश आज़ाद हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन, उस समय हमारे देश के मुखिया प्रधानमंत्री थे और इसीलिए जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो प्रधानमंत्री थे, उन्होंने लाल किले से ध्वजारोहण किया था। वहीं 26 जनवरी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ले चुके थे, इसलिए उन्होंने राजपथ पर ध्वज फहराया था। तो ध्वज फहराना और ध्वजारोहण में जो डिफरेंस है उसी को हम देखेंगे कि क्या होता है ये डिफरेंस। ध्वजारोहण को हम flag hoisting कहते हैं और flag unfurling ध्वज फहराने को कहते हैं। 26 जनवरी यानी रिपब्लिक डे, इस दिन राष्ट्रीय ध्वज को ऊपर बांधा जाता है और वहीं उसे फहराया जाता है। इसी वजह से रिपब्लिक डे पर ध्वजारोहण नहीं होता, झंडा फहराना होता है या flag unfurling होती है। वहीं 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस को flag hoisting किया जाता है, यानी कि ध्वज को नीचे से ऊपर की ओर ले जाया जाता है और फिर उसे फहराया जाता है। इस दिन हमारा देश आज़ाद हुआ था और ब्रिटिश सरकार का झंडा उतारकर भारत का झंडा ऊपर चढ़ाया गया था। इसलिए हर साल 15 अगस्त के दिन तिरंगे को ऊपर की तरफ खींचा जाता है और फिर फहराया जाता है, तो इसलिए उसको हम कहते हैं flag hoisting या ध्वजारोहण। और 26 जनवरी के दिन झंडा फहराया जाता है, flag unfurling होती है। उस दिन झंडे को पहले से ही ऊपर बांधा जाता है और उसको फिर फहराया जाता है, इसलिए इसको हम कहते हैं flag unfurling. तो आपको इस दोनों के बीच में flag unfurling और flag hoisting के बीच में जो भी अंतर था वो पता चल गया होगा, और क्यों प्रधानमंत्री 26 जनवरी के दिन झंडा नहीं फहराते ये भी पता चल गया होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.